नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Godawari power and Ispat limited से रिलेटेड यहाँ एक अपडेट आई है। तो इस वीडियो में हम कवर करेंगे उस अपडेट को। तो इसके लिए अगर हम विजिट करें बीएसई इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो यहाँ पे कंपनी ने इन्फॉर्म किया बीएसई और एनएसई को इसके बारे में। जैसा कि आप देख रहे हैं, acquisition of further 9.0 lakhs share of Hira Ferro Alloy Limited. जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कंपनी ने जो हीरा फेरो एलोय लिमिटेड है उसका एक्वायर यहाँ पर कंपनी कर रही है और इसके बारे में यहाँ पे कंपनी ने बीएसई को बताया। जो रेट है पर शेयर एक्वायर की वो है लगभग वन नाइन्टी फाइव रुपीज़, एक सौ पचानवे रुपये कंपनी एक शेयर के दे रही है। और अभी लेटेस्ट कंपनी ने नौ लाख शेयर है वो एक्वायर कर लिए हैं। और अगर हम टोटल परसेंटेज वाइज देखें तो यहाँ पे जो सॉरी कंपनी ने अभी तक 52.79% जो है हिस्सेदारी एक्वायर कर ली थी। अब 9 लाख शेयर खरीदने के बाद जो कंपनी की हिस्सेदारी है वो यहाँ पे बढ़ के हो गई है 54.70%। तो दोस्तों ये एक्वायर की प्रोसेस अभी काफ़ी टाइम तक चलने वाली है क्योंकि कंपनी आने वाले टाइम में और स्टेक भी एक्वायर करेगी। इसके अलावा अगर आप देखो बीएसई पे जो पॉजिटिव ट्रेंड है वो 27 यहाँ पे पॉजिटिव ट्रेंड कंपनी के पक्ष में बन रहे हैं। इसके अलावा बात करेंगे शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग भी कंपनी की कांस्टेंट, हालांकि जो प्रमोटर्स हैं उनके ऊपर प्लेज शेयर। और अगर आप कंटिन्यू इस शेयर को ट्रैक कर रहे हैं तो आपको पता होगा हाल ही में कंपनी ने या स्प्लिट देखने को मिला है और इसके अलावा कंपनी ने बोनस शेयर भी दिए हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं इंट्रिंसिक वैल्यू 1192 यानी ये शेयर अंडर वैल्यूड स्टॉक है। इसमें ग्रोथ की यहाँ काफ़ी संभावना है। प्रॉफिट ग्रोथ आप देख सकते हैं पाँच साल के तीन साल की शानदार ईपीएस, फेस वैल्यू पाँच रुपये की शानदार R O E R O C dividend company देती है। बुक वैल्यू 184 है, पी रेशियो कंपनी का फोर है और कंपनी का हाई 462 है। कंपनी यहाँ पे डेब्ट है वो कम कर रही है। तो अच्छे रिजर्व के साथ, कम बोरोइंग के साथ, और यहाँ पे कंपनी में हाल में स्टॉक स्प्लिट हुआ है, बोनस हुआ है, अंडर वैल्यूड ये स्टॉक है और इसके साथ ही शानदार यहाँ कंपनी का आर ओ ई है। और कंपनी हाल ही में जो हीरो फेरो एलोय लिमिटेड है उसको यहाँ पे एक्वायर कर रही है। तो काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है कंपनी के लिए। और यहाँ पे क्यू टू के रिजल्ट भी आने वाले हैं। यदि सॉरी कंपनी के जो क्यू टू के रिजल्ट है वो भी आ गए हैं और हालांकि जून क्वार्टर की तुलना में कंपनी का प्रॉफिट कम हुआ है, लेकिन ओवरऑल हम देखें कंपनी ने अच्छा खासा यहाँ प्रॉफिट जनरेट किया टू नाइन्टी सेवन करोड़ का। पिछले कुछ क्वार्टर से अगर आप देखोगे उनकी तुलना में अच्छा खासा प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट किया है। तो दोस्तों कंपनी कंटिन्यू प्रॉफिट भी दे रही है, फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, रिजर्व भी है और यहाँ पे कंपनी के अंदर काफ़ी खास बातें हैं। तो आप इस शेयर को कंटिन्यू ट्रैक कर सकते हैं, आपको आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न बना के दे सकते हैं। शेयर को खरीदने, बेचने और होल्ड रखने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लें।